My dear students, welcome करता हूँ मैं Bharat Panchal और Chemistry Guruji अगेन आप सबका। तो क्लास इलेवेंथ के स्टूडेंट्स के लिए नेक्स्ट चैप्टर है हमारा classification of elements and periodicity in properties. इसकी हम लोग थर्टी मिनट्स Revision करने वाले हैं। इससे पहले हम लोग थर्टी मिनट Revision कर चुके हैं first chapter some basic concepts of chemistry and second chapter structure of atom. And surely ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है, आपकी एक रैपिड Revision हो जाएगी इस पूरे चैप्टर में क्या क्या है, किस तरह से कंसेप्ट है, कैसे आपने उनको करना है। अच्छा, मैं प्लान कर रहा हूँ कि इस चैप्टर का एक डिटेल वन शॉट भी आए जो डेढ़ दो घंटे का हो, डिजिटल नोट्स प्रोवाइड करने की और थर्टी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस प्रोवाइड करने की। आप लोग कमेंट सेक्शन में बता देना क्या तुम्हें ज़रूरत है, अगर बोलोगे ज़रूरत है तो मैं बना दूंगा, वरना तो फिर आप इससे काम चलाओ। चलिए स्टार्ट करते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स। पहली बात है, क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स का मतलब होता है एलिमेंट्स का बंटवारा कर देना। हमारी पीरियोडिक टेबल में एक सौ अठारह एलिमेंट है। एक सौ अठारह एलिमेंट्स को आप सीधे एकदम से याद नहीं कर सकते हो, तो ईजी है कि उनको क्लासीफाई करो, है ना, बांटो और राज करो, उनको डिवाइड कर दो अलग-अलग ऑर्बिटल्स के अंदर, अलग-अलग ब्लॉक के अंदर, और फिर देखो कि यार क्या कंसेप्ट है। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन जो आपका बनता है, what is periodic table, है ना। इस चैप्टर में हम लोग पीरियोडिक टेबल की ही बात करेंगे। पीरियोडिक टेबल क्या होता है? Arrangement of in which elements with similar properties placed together in tabular form. Tables बनाई गई हैं, जिन एलिमेंट्स की प्रॉपर्टीज एक जैसी है उनको एक ग्रुप में डाल दिया जाता है। अगला है what is the basic theme of organisation in periodic table. हमें पीरियोडिक टेबल बनाने की जरूरत ही क्यों पड़ी? सो that कि हम एलिमेंट्स की स्टडी को सिंप्लीफाई कर सकें एंड सिस्टमाइज कर सकें, है ना, सिंप्लीफाई और सिस्टमाइज करने के लिए। अगला क्वेश्चन अराइज होता है why do we need to classify element. एक सौ अठारह एलिमेंट है। For a simple person it is impossible to remember all the properties. और इसी वजह से वही बात है कि इस, अ, इनके एलिमेंट्स की प्रॉपर्टीज़ को सिंप्लीफाई और सिस्टमाइज करने के लिए हमने एलिमेंट्स को क्लासीफाई किया है, उसी के लिए हम लोगों ने पीरियोडिक टेबल बनाई है। अब देखिए पीरियोडिक टेबल जो हम आज पढ़ते हैं, आज हम मॉडर्न पीरियोडिक टेबल पढ़ते हैं, एकदम से वो वैसी नहीं बनी है। साइंटिस्टों ने बहुत सारे योगदान दिए हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूं, डोबेराइनर भैया ने इसके लिए ट्राई किया कि चलो बना देते हैं। डोबेराइनर जी ने क्या किया था, एलिमेंट्स को तीन तीन के ग्रुप में बनाया था, और वो तीन तीन के ग्रुप कुछ ऐसे थे जैसे कि ए बी सी। ये एक ट्राइड है कि ए और सी के मास की जो एवरेज होगी वो इक्वल होगी या अप्रोक्स इक्वल होगी टू बी। क्या बोलते हैं भाई हम लोग? He classified the elements having similar physical and chemical properties in group of three called triad. The atomic mass of middle element was the arithmetic average of atomic mass of terminal element. जो मिडल एलिमेंट का मास होगा वो दो एलिमेंट्स जो टर्मिनल एटम्स है उनके मास की एवरेज के इक्वल होगा या अप्रोक्स इक्वल होगा। जैसे कि एक एग्जांपल ले लेते हैं, लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, ये एक ट्राइड है। यहाँ पर लिथियम का मास होता है सेवन, सोडियम का ट्वेंटी थ्री और पोटेशियम का थर्टी नाइन। टर्मिनल की एवरेज निकाल लो, thirty nine plus seven by two that is ट्वेंटी थ्री, यही है। और हर एक टाइड में यही था, लगभग सेम ही आ रहा था, मिडल का जो मास है वो टर्मिनल की एवरेज के। तो बट वो ज़्यादातर एलिमेंट्स के लिए एप्लीकेबल था नहीं, तो उसमें बहुत बड़ी कमी ये थी। इसके बाद नया पीरियोडिक टेबल आया भाई, जिसे हम लोग बोलते हैं न्यूलैंड लॉ ऑफ ऑक्टेव। ज़्यादा म्यूजिक पसंद करता था भाई, है ना, मिस पूजा का फैन था I think. Come to the point. तो उन्होंने क्या बोला, उन्होंने बोला कि अगर हम एलिमेंट्स को अरेंज करें in the increasing order of their atomic mass. मैं एक बात आता हूँ, हमारी मॉडर्न पीरियोडिक टेबल से पहले जितनी भी पीरियोडिक टेबल बन रही थी ना, वो कहीं ना कहीं एटॉमिक मास से रिलेटेड थी। वो ये बोलते थे कि एलिमेंट्स की जो प्रॉपर्टीज है वो एटॉमिक मास पे डिपेंड करती हैं। इन्होंने भी कुछ ऐसे ही बोला कि हम एलिमेंट्स को अरेंज कर दें in the increasing order of mass, तो हर एक एट्थ एलिमेंट की प्रॉपर्टीज फर्स्ट एलिमेंट के सिमिलर होगी। क्या लिखा है, when elements are arranged in the increasing order of their atomic mass, elements with similar physical and chemical properties repeat at eight place like eight note on musical scale. जैसे म्यूजिक में क्या होता है, सा रे गा मा पा दा नी और एट फिर से आ जाता है। ऐसी, अ, इंग्लिश में भी होता है, मेरे को आते नहीं वैसे इंग्लिश गाने। डो रे मी फो फा सो लाती, ठीक है, ये है, ये इन्होंने लगा रखे हैं एलिमेंट्स भाई, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine. उसके बाद क्या आएगा, सोडियम। अच्छा, इस टाइम तक हमने नोबल गैसेज की बात नहीं की थी, ठीक है, और इसकी कमी क्या थी कि ये सिर्फ ट्वेंटियथ एलिमेंट तक ही एप्लीकेबल था। इसके बाद नेक्स्ट पीरियोडिक टेबल आई, ये हमारे भाई साहब हैं, मॉस्को यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर थे ये, रसिया की मॉस्को यूनिवर्सिटी में बहुत मेहनत की है इन्होंने, और कहा जाता है कि सबसे बड़ा योगदान जो आजकल हम पीरियोडिक टेबल पढ़ते हैं वो इनका ही था। इन्होंने क्या बोला, इन्होंने बोला physical and chemical properties of element is a periodic function of their atomic mass. ये भी आपने छोटी क्लासेस में पढ़ाई हुआ है, फिर भी इनके मेन पॉइंट देख लेते हैं कि इन्होंने क्या किया था। इन्होंने लगभग साठ बासठ एलिमेंट थे, सिक्सटी एलिमेंट्स को अरेंज कर दिया था पीरियोडिक टेबल में। हम्म, सेवन हॉरिजॉन्टल रोज थी इस तरह से, तो उनको इन्होंने क्या बोला था, उनको उन्होंने बोला था पीरियड्स। हम्म, नाइन वर्टिकल कॉलम्स थे कुछ इस तरह से, इसको उन्होंने क्या बोला था भैया, इसको उन्होंने बोल दिया था ग्रुप्स। और जो ग्रुप थे इनको फर्दर डिवाइड किया गया था ए बी, है ना, वन ए बी इस तरह से इनको बोल दिया गया था सब ग्रुप्स, ठीक है। और जो लेंथेनॉइड एक्टिनॉइड है, four F five F F block के जो एलिमेंट्स होते हैं वो इन्होंने बॉटम पे लगा दिए थे। बहुत बढ़िया बात थी, बहुत बढ़िया एफर्ट लगाए गए थे। बट हमेशा मैं बोलता हूँ, इवन आज तो मॉडर्न पीरियोडिक टेबल है ना, आज तो हम ये बोलते हैं कि बहुत बढ़िया पीरियोडिक टेबल है, इसमें भी कमियां हैं, और इन्होंने तो बहुत पहले इसकी खोज की थी, तो इसमें भी कई कमियां थी। जैसे कि इनमें कोई भी जगह नहीं थी आइसोटोप्स के लिए। आइसोटोप्स किसे कहते हैं, जब एक ही एलिमेंट के अलग-अलग एटम्स होते हैं जिनका एटॉमिक मास डिफरेंट होता है, तो क्योंकि ये एटॉमिक मास पे डिपेंड करती है, अब एक ही एलिमेंट के अलग-अलग एटॉमिक मास हो सकते हैं, इवन लगभग हर एक एलिमेंट के आइसोटोप्स होते हैं। तो अगर साठ एलिमेंट है तो एक सौ बीस, एक सौ अस्सी के करीब, एक सौ पचास, एक सौ अस्सी के करीब एलिमेंट्स हो जाएंगे अगर आइसोटोप्स के अकॉर्डिंग देखें तो। तो इन्होंने ऐसा कुछ कंसेप्ट नहीं बताया, ठीक है ना। कुछ इरेगुलरिटी थी, लाइक जैसे पोटेशियम का मास थर्टी नाइन है, आर्गन का मास फोर्टी है, इस बेस पे पोटेशियम पहले आना चाहिए, आर्गन बाद में आना चाहिए, बट इन्होंने आर्गन को पहले कर रखा था, पोटेशियम को बाद में कर रखा था, ठीक है ना। हाइड्रोजन की पोजीशन के बारे में कोई इन्होंने प्रॉपर जस्टिफिकेशन नहीं दी थी। इसके अलावा कुछ एलिमेंट्स थे जिनकी प्रॉपर्टीज नहीं मिलती हैं, फिकोनी, आयरन, कोबाल्ट, निकल, उसको इन्होंने एक ही जगह पर रख दिया था, ये बड़ी कमी थी। चलो कम टू द पॉइंट, ये तो हुई पास्ट की बात। अब आते हैं प्रेजेंट पे। प्रेजेंट में हम लोग पढ़ते हैं मॉडर्न पीरियोडिक टेबल, जिसे हम लोग long form of periodic table भी बोलते हैं। ये दी थी नील्स बोहर ने, modern form of periodic table जो थी। बाकी जो मॉडर्न पीरियोडिक लॉ था वो दिया था ये साइंटिस्ट स्मार्ट बॉय, इन्हें बोला जाता है नील्स बोहर। इन्होंने क्या बोला, that the physical, physical and chemical properties of elements are periodic function of their atomic number. इन्होंने बोला कि एलिमेंट्स की जो प्रॉपर्टीज होती हैं वो डिपेंड करती हैं ऑन एटॉमिक नंबर। आपसे बड़ा फेमस क्वेश्चन पूछा जाता है, मेंडलीव पीरियोडिक लॉ और मॉडर्न पीरियोडिक लॉ में, लॉ में मेन डिफरेंस क्या है। जो मेंडलीव पीरियोडिक लॉ है वो बोलता है physical and chemical properties of elements are a periodic function of their mass, atomic mass. And इन्होंने क्या बोला, मॉडर्न ने, नील्स बोहर ने, सॉरी नील्स बोहर नहीं, हेनरी मोजले ने, कि एलिमेंट्स की जो फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज होती है is a periodic function of their atomic number. ये हमारी पूरी पीरियोडिक टेबल है, इसमें 118 एलिमेंट्स के लिए जगह बनाई गई है। और भी कुछ खास बातें हैं इसमें, जैसे कि इसके अंदर आप देखोगे कि कितने सेवन, सेवन पीरियड्स हैं और 18 ग्रुप्स हैं। इसको याद करने की ट्रिक की वीडियो मैं नीचे डाल दूंगा, 4-5 मिनट की है, वो अलग से देख लेना, ठीक है ना। और इन्होंने बोला क्या कि एलिमेंट्स की प्रॉपर्टीज एक रेगुलर इंटरवल के बाद रिपीट होती हैं, वो इंटरवल है 2 8 8 18 18 32। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, मैजिक नंबर बोलते हैं। हम्म, क्यों बोलते हैं इनको magic number? Because after these regular interval similar elements repeat. अब देखो ये 2 है, ये 8 है, ये 8 है, 18, 18, इनको बीच में डाल देंगे 32 32। इस तरह से हमारी पीरियोडिक टेबल बनाई गई है। हमारी पीरियोडिक टेबल को 4 ब्लॉक के अंदर डिवाइड किया गया है। जैसे कि अगर मैं इसको बोलता हूँ ये हमारे पास एस ब्लॉक है, इसको बोल देता हूँ ये हमारे पास पी ब्लॉक है, इसको बोल देता हूँ ये हमारे पास डी ब्लॉक है, और जिसको जगह नहीं दी गई है इसे एफ ब्लॉक बोलते हैं। एस का मतलब होता है शरीफ, पी का मतलब होता है पकाऊ, डी का मतलब होता है दबंग, एफ का मतलब होता है फेमस पर्सनैलिटी। हम्म, फेमस होते हैं, बहुत कम मिलते हैं। तो there are 4 blocks in the modern periodic table. कौन कौन से? S, P, D and F, है ना। और वो कॉन्फ़िगरेशन करके, कॉन्फ़िगरेशन, uh, स्ट्रक्चर ऑफ एटम में सिखाई है मैंने आप लोगों को, स्ट्रक्चर ऑफ एटम का डिटेल वन शॉट भी अगर आप लोगों ने देखा हो तो वहां पे आपने देखा होगा एस ब्लॉक कहां से कहां तक है, ग्रुप 1 से ग्रुप 2 में, पी ब्लॉक राइट मोस्ट में है ग्रुप 13 से ग्रुप 18 तक, डी ब्लॉक मिडल में है ग्रुप 3 से ग्रुप 12, और एफ ब्लॉक जो है 2 हॉरिजॉन्टल रोज दी गई हैं, हर एक में 14 एलिमेंट है, और कहां पर प्लेस किया गया है, बॉटम ऑफ पीरियोडिक टेबल। अब इनके कुछ निकनेम भी होते हैं, जैसे कि मैं आपको बोलूँ S block and P block का निकनेम क्या होता है बेटा, रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट पूछा जा सकता है, क्योंकि ये रिप्रेजेंट करते हैं, ये सबसे पहले आते हैं। अगर मैं डी ब्लॉक के एलिमेंट्स की बात करूँ तो इन्हें हम लोग बोलते हैं ट्रांजिशन एलिमेंट। ट्रांजिशन का मतलब होता है अधूरे, अपूर्ण, जिनमें कुछ कमी हो, ठीक है ना। अब जब हम डी में इलेक्ट्रॉन फिल करेंगे, डी में एक से लेकर दस तक फिल करेंगे, तो मोस्टली एलिमेंट्स के अंदर कुछ ना कुछ कमी होती है, that's why इनका नाम ट्रांजिशन होता है। और एफ ब्लॉक के एलिमेंट्स का दूसरा नाम होता है इनर ट्रांजिशन। अब इनका नाम इनर ट्रांजिशन क्यों है? देखो डी का नाम है ट्रांजिशन और एफ ब्लॉक एक्चुअल में अगर ध्यान दोगे तो वो डी के अंदर है, इनके एटॉमिक नंबर के हिसाब से देखोगे तो वो डी के अंदर होता है। डी का नाम ट्रांजिशन है और ये ट्रांजिशन के अंदर है, that's why इनका नाम होगा इनर ट्रांजिशन। बड़ा फेमस क्वेश्चन, एक नंबर का क्वेश्चन मुझे लगता है बन सकता है जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से, है ना। एस पी डी एफ की जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पूछी जा सकती है। अच्छा, एक और मैं बात बता दूं कि मैंने क्लास इलेवंथ के Chemistry के चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट टॉपिक बता दिए हैं, आप उनको भी देख लेना, आपके लिए फायदेमंद रहेगा, ठीक है। कहीं कहते हो सर पता नहीं था मुझे, तो आपको चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट टॉपिक पता लग जाएंगे तो स्कोर करना ईजी हो जाएगा। चलो, एस ब्लॉक के एलिमेंट्स की जनरल कॉन्फ़िगरेशन क्या होगी बेटा? N S one two two. P block के एलिमेंट्स की जनरल कॉन्फ़िगरेशन क्या होगी? एन एस टू। पी में कितने इलेक्ट्रॉन जा सकते हैं? एक से लेकर छह तक। डी में जो इलेक्ट्रॉन जाता है ना, याद रखना डी में इलेक्ट्रॉन एंटर क्या करता है, कहां पर? पेनल्टीमेट शेल में, पेनल्टीमेट शेल। अब ये पेनल्टीमेट शेल क्या होती है? वैलेंस शेल से एक नंबर कम। एस और पी ब्लॉक में जब भी इलेक्ट्रॉन एंटर करेगा वो वैलेंस शेल में एंटर करेगा, और इसमें जब भी इलेक्ट्रॉन एंटर करेगा वो पेनल्टीमेट शेल में एंटर करेगा। एफ ब्लॉक में जब भी इलेक्ट्रॉन एंटर करेगा वो कहां पर एंटर करेगा? एंटी पेनल्टीमेट शेल के अंदर, एंटी पेनल्टीमेट शेल। ये होता है थर्ड लास्ट, मतलब जो वैलेंस शेल है वैलेंस शेल से दो कम। कैसे बोल रहा हूँ समझो, जैसे कि एस में और पी में जो इलेक्ट्रॉन गए हैं वो एन में गए हैं, बट डी में जो इलेक्ट्रॉन जाता है वो एन माइनस वन में जाता है। डी में कितने इलेक्ट्रॉन जा सकते हैं? एक से लेकर दस। एफ में जब इलेक्ट्रॉन जाएगा तो एन माइनस टू होगा, N minus two, F one two fourteen, ठीक है, यहाँ पर एन की वैल्यूज हैं। इसके बाद कुछ characteristics of S block elements, ये सिर्फ पढ़ने वाली बातें हैं, आप इनको देख के पढ़ सकते हो कि एस ब्लॉक एलिमेंट्स क्या होते हैं। सॉफ्ट मेटल होते हैं, इलेक्ट्रोपॉजिटिव होते हैं, जनरली इलेक्ट्रॉन देना पसंद करते हैं, बहुत सॉफ्ट होते हैं तो इनका मेल्टिंग पॉइंट लो होगा, बॉइलिंग पॉइंट लो होगा, low value of ionization enthalpy. Ionization enthalpy क्या होता है अभी थोड़ी देर में आगे पढ़ेंगे। They show oxidation state of plus one plus two, electron देना पसंद करते हैं। They are very reactive metal, they impart colour to the flame, है ना, जब इनको आग में डालते हैं तो ये कलर देना स्टार्ट कर देते हैं। They show photo electric effect. Photo electric effect क्या होता है कि जब इन पर सनलाइट पड़ती है तो इनके इलेक्ट्रॉन बहुत ईजिली निकल जाते हैं। They are good reducing agent, ये अपना इलेक्ट्रॉन देना पसंद करते हैं, मतलब इन पर खुद पे ऑक्सीडेशन होती है, दूसरों पर रिडक्शन कराते हैं, that's why ये अच्छे रिड्यूसिंग एजेंट कहलाते हैं। आगे है P block element. P block बहुत पकाऊ होता है भाई, आपने देखा होगा राइट मोस्ट होता है। कहाँ से कहाँ तक होता है? ग्रुप थर्टीन से लेकर ग्रुप एटीन तक होता है। क्या होते हैं इसके अंदर सारी वैरायटी मिल जाती है। They include metals, non metal, metalloid. इनकी आयनाइजेशन एनर्जी बहुत हाई होती है, इनमें से इलेक्ट्रॉन नहीं निकाला जा सकता। बहुत तरह के ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं, plus one, minus one, plus two, minus two, so on so on, सब कुछ हो सकता है। उसके बाद ये है कि they are paramagnetic in nature. Paramagnetic का मतलब है कि इनके पास क्या होते हैं, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। They form coloured ions, complex बना लेते हैं और हर एक स्टेट में एग्जिस्ट करते हैं, सॉलिड, लिक्विड, गैस। और ये अच्छे कंडक्टर नहीं माने जाते हीट के और इलेक्ट्रिसिटी के।
आगे बढ़ते हैं D block elements. D block पूरा एक चैप्टर आएगा, है ना। इवन ये तो बहुत फेमस सीरीज है, थ्री डी सीरीज, शीला थी वेरी क्रेजी, मुन्नी फालतू कोनी क्यों जी। अच्छा, इसकी एक और ट्रिक मैंने करा रखी है, आप लोग कमेंट सेक्शन में बताना कि मैंने इसकी ट्रिक क्या करवा रखी है आप लोगों को थ्री डी सीरीज की, ठीक है। ये क्या करते हैं, मेटेलिक बॉन्ड, पैरामैग्नेटिक होते हैं, कलर्ड होते हैं, इंटरस्टिशियल कंपाउंड बनाते हैं। इंटरस्टिशियल कंपाउंड का मतलब क्या होता है कि ना, जैसे इनके एटम्स हैं, इनके एटम्स के बीच में ना थोड़ी थोड़ी जगह खाली रह जाती है और उस थोड़ी थोड़ी जगह को फिल कर दिया जाता है, और जब उस थोड़ी थोड़ी जगह को फिल कर दिया जाता है ना, तब जो कंपाउंड्स बन के निकलते हैं उन कंपाउंड्स को हम लोग बोलते हैं इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स, ठीक है। ये किसका काम करते हैं, कैटलिस्ट का काम करते हैं। कैटलिस्ट होता है जो किसी भी रिएक्शन की स्पीड चेंज करते हैं, स्पीड अप करने के काम आते हैं। अलॉयज बनाते हैं, जनरली हार्ड होते हैं, मेटल होते हैं, मालिएबल होते हैं। मेटल की जितनी भी प्रॉपर्टी है, इनका melting point, boiling point high होता है, good conductor of heat and electricity होते हैं, डक्टाइल होते हैं नेचर में। मतलब बढ़िया मेटल जो शब्द बना है ना, वो डी ब्लॉक के एलिमेंट्स के लिए बना है। डी ब्लॉक के एलिमेंट्स को देख के ही इस शब्द को गढ़ा गया था, समझ रहे हो। चलो आगे बात आती है F block element. F block जो पीरियोडिक टेबल में सबसे नीचे है, वैसे सबसे नीचे है बट ये सबसे महंगे होते हैं क्योंकि मिलते ही नहीं है। इन्हें रेयर अर्थ एलिमेंट बोला जाता है, that's why मैं इन्हें सेलिब्रिटी बोलता हूँ, फेमस बंदे हैं, बहुत कम दिखते हैं, ठीक है ना। They are heavy metal, high melting point, boiling point, variable oxidation state show करते हैं, कलर्ड आयंस बनाते हैं, प्रॉपर्टीज डी ब्लॉक से मिलती जुलती हो जाती हैं, paramagnetic in nature, high density, silvery white होते हैं, रिड्यूसिंग एजेंट होते हैं। मेटल जितनी भी होंगी ना वो रिड्यूसिंग एजेंट होंगी, वो इलेक्ट्रॉन देना ही पसंद करते हैं, लेना तो बहुत कम, बहुत कम, ठीक है, इलेक्ट्रोपॉजिटिव इन नेचर। आगे बढ़ो, नेक्स्ट बात करते हैं। ये फेमस क्वेश्चन बन सकता है, prediction of block, group and period. कभी भी किसी एलिमेंट की कॉन्फ़िगरेशन को देख के अगर आप उसको ब्लॉक बताना हो, पीरियड बताना हो, ग्रुप बताना हो, एक दो एग्जांपल करेंगे सो that तुम्हें थोड़ी फील आए। ब्लॉक कैसे बताते हैं, जिसमें लास्ट इलेक्ट्रॉन जाता है। पीरियड कैसे बताते हैं, principal quantum number for S orbital. Group कैसे बताते हैं, पहले उसका ब्लॉक पता कर लो। अगर वो एस ब्लॉक का है तो electron in S is group, अगर वो पी ब्लॉक का है electron in P plus twelve, अगर वो डी ब्लॉक का है electron in S plus electron in D. मैं आपको एग्जांपल देके एक समझाता हूँ। जैसे कि आपके पास आ गया सोडियम, सोडियम का एटॉमिक नंबर होता है बेटा जी इलेवन। अगर आप इसकी कॉन्फ़िगरेशन करोगे तो one S two, two S two, two P six, three S one. तो सबसे पहली चीज़ आपको ब्लॉक बताना है, ब्लॉक क्या होगा, in which last electron enters block. अब लास्ट इलेक्ट्रॉन अगर आप देखो एस में गया है तो ये एस ब्लॉक का एलिमेंट हो गया, ठीक है ना। इसके बाद आपसे पूछा गया, पूछा जाएगा कि इसका पीरियड कौन सा है। पीरियड क्या होता है, principal quantum number of S जो कि थ्री है। फिर आपसे पूछा जाएगा इसका ग्रुप कौन सा है। ग्रुप कैसे बताते हैं, पहले ब्लॉक पता कर लो, ब्लॉक पता चल गया एस ब्लॉक का है तो एस ब्लॉक के लिए क्या रूल है, इलेक्ट्रॉन इन एस, एक इलेक्ट्रॉन है तो इसका ग्रुप नंबर हो जाएगा वन। I think समझ में आ गया होगा, दोबारा समझाता हूँ। जैसे कि हमारे पास है फ्लोरीन, फ्लोरीन का एटॉमिक नंबर होता है नाइन, कॉन्फ़िगरेशन कर दो one S two, two S two, two P five. देखिए जब तक आपको कॉन्फ़िगरेशन नहीं आएगी ना तब तक आप सोच नहीं सकते कि आपको Chemistry समझ में आ जाएगी। कॉन्फ़िगरेशन आपको बहुत अच्छे से आनी ही चाहिए, कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है ना। तो सबसे पहली बात मैं आपसे पूछता हूँ इसका ब्लॉक क्या होगा। ब्लॉक कैसे पता चलता है भाई, जिसमें लास्ट इलेक्ट्रॉन एंटर कर रहा है।
अच्छा एस से यहाँ से आंसर करोगे आप लोग, ठीक है ना। एस का बड़ा नंबर देख लो, उसके बाद से लास्ट इलेक्ट्रॉन इसका पी में गया है तो ये पी ब्लॉक का एलिमेंट है, ठीक है। अगली चीज़ आपसे पीरियड पूछा जाएगा। पीरियड कैसे बताते हैं? Principal quantum number for S, S का प्रिंसिपल क्वांटम नंबर क्या है? Two, two. Group कैसे पता चलेगा भाई? ब्लॉक पता कर लो, पी ब्लॉक का है, electron P plus twelve, electron P पाँच है और इसमें बारह जोड़ दो तो ये सेवनटीन्थ ग्रुप का है। सिमिलरली आयरन आ गया। अब बबलू ये मैं चाहता हूँ तुम लोग खुद से करो, आयरन का एटॉमिक नंबर ट्वेंटी सिक्स होता है, इसकी कन्फिग्रेशन हो जाएगी one S two, two S two, two P six, three S two. चलो ये मैं करवाता हूँ, इसे अगला कर लेना, three P six, four S two, three D six. बेटा जी एस के बड़े नंबर को देखो और उसके बाद से आंसर करो। सबसे पहले ब्लॉक कौन सा होगा, सिंस लास्ट इलेक्ट्रॉन डी में जा रहा है तो ये डी ब्लॉक का है, ठीक है। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा पीरियड। पीरियड कैसे पता चलता है? जो एस का बड़ा नंबर है, एस की जो वैलेंस शेल है, एस की जो सबसे बड़ी शेल है, फोर्थ है, वन तो नहीं हो सकती, टू भी नहीं हो सकती, थ्री भी नहीं, फोर है ना, तो इसका पीरियड क्या हो जाएगा? Fourth period. उसके बाद आपसे पूछा जाएगा कि यार इसका ग्रुप कौन सा है। ग्रुप कैसे बताते हैं? अगर एलिमेंट डी ब्लॉक का है, electron in S plus electron in D, two plus six, तो ये क्या हो जाएगा बेटा? हम्म, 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 ग्रुप क्या हो जाएगा इसका? एट। आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझे बताना कि हम्म, सल्फर, सल्फर जिसका एटॉमिक नंबर सिक्सटीन है, ये किस ब्लॉक का है, किस ग्रुप का है, किस पीरियड का है, पता चले आपको कितना समझ में आया है। इसके बाद आ जाता है IUPAC nomenclature for element with atomic number more than hundred. देखिए जब मॉडर्न पीरियोडिक टेबल बनी थी ना, तब बहुत सारे एलिमेंट्स की खोज नहीं की गई थी, बट जगह तो बहुत सारों के लिए बना दी गई थी, एक सौ अठारह के लिए जगह बना दी गई थी। तो फिर उनको कैसे देखें? अगर आप किसी के पास पुरानी बुक हो तो आप देखोगे, अब तो वैसे एक सौ अठारह एलिमेंट्स की खोज हो चुकी है, एक सौ उन्नीसवीं के लिए हम लोग ट्राई मार रहे हैं, बट जब खोज नहीं हुई थी ना तो पीरियोडिक टेबल में आप देखोगे कि यू यू करके दे, दे रखा है उनका नाम। वो किस बेसिस पे होता था? इस बेसिस पे होता था। देखिए अगर जीरो है, जीरो को हम नील से रिप्रेजेंट करते हैं, नील होता है, सिंबल होता है एन, वन को अन से you, to को बाई से बी, थ्री को ट्राई से टी, फोर को क्वाड क्यू, फाइव को पेंट पी, सिक्स को हेक्स एस, सेवन को सेप्ट एस, ओक्ट, आठ को ओक्ट ओ, नौ को एन ई बोलते हैं। अब देखिए जैसे कोई एलिमेंट है, मैं आपको बोलता हूँ कि एक एलिमेंट है जिसका एटॉमिक नंबर है वन जीरो फोर कर लेते हैं, वन जीरो फोर, तो वन को क्या बोलते हैं? अन, जीरो को क्या बोलते हैं? नील, फोर को क्या, क्या बोलते हैं? क्वाड, क्या बोलते हैं? क्वाड बोलते हैं, क्वाड। और लास्ट में क्या आ जाएगा? ई एम आ जाएगा, क्योंकि ये एलिमेंट बहुत ज़्यादा बड़े होते हैं, जनरली कटाइन ही बनाते हैं, और कटाइन के नाम के लास्ट में जनरली आप देखोगे ई एम लगता है। जैसे अगर आपको ग्रुप वन याद हो या group two, beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium, radium, इस तरह चलता है, है ना, एम ई एम। चलो मैं आपको बोलता हूँ कि हमारे पास है वन वन नाइन, वन को क्या बोलते हैं? अन, फिर वन को क्या बोलते हैं? अन, फिर नाइन को क्या बोलते हैं? एन, और लास्ट में क्या लगा दोगे? ई एम। सिंबल क्या हो जाएगा? यू यू ई।
ठीक है, ऐसे ही अगर मैं बोलता हूँ कि, अ, 102 के लिए बताओ भाई, 1 को क्या बोलेंगे? अन, 0 को नील, 2 को क्या बोलेंगे? बाई। अच्छा, बाई यम नहीं बोला जाएगा, ऑलरेडी एक आई आ चुका है ना, तो यम, सिर्फ यम। ठीक है, जैसे 103 के लिए आ जाओ, 1 को क्या बोलेंगे? अन, 0 क्या बोलेंगे? नील, और 3 को ट्राई, और यहाँ पर अम, यम, यम नहीं आएगा, आई नहीं आएगा, कोई ऑलरेडी एक I try में आ रहा है। ठीक है ना, इस तरह से इनके नाम हो जाते हैं। फिर बेटा जी कुछ फेमस इफेक्ट देखने को मिलते हैं आप लोगों को। जैसे मैं सबसे पहले बात करता हूँ स्क्रीनिंग इफेक्ट या फिर शील्डिंग इफेक्ट, बड़ा फेमस इफेक्ट होता है ये। देखिए क्या फंडा है, मैं आपको बताता हूँ कि ये न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस पे कौन सा चार्ज होता है? आप सबको पता है कि न्यूक्लियस पे कौन सा चार्ज होता है, न्यूक्लियस पे होता है पॉजिटिव चार्ज। ठीक है, मैं इसके राउंड में शेल लगाऊंगा, ये शेल लगा दी। हम्म, अब मान के चलो कि यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन है और यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन है। ज़्यादा अट्रैक्शन कौन से इलेक्ट्रॉन फील करेंगे? ऑब्वियसली जो न्यूक्लियस के पास है, जो न्यूक्लियस से दूर है वो उतनी अट्रैक्शन फील नहीं करेगा। इसका पहला रीजन तो ये है कि डिस्टेंस ज़्यादा है। दूसरा रीजन ये भी है कि ये जो है अंदर वाले जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो उसके लिए रिपल्शन कोज करेंगे। इसी को हम लोग स्क्रीनिंग इफेक्ट, शील्डिंग इफेक्ट बोलते हैं। रिपीट कर रहा हूं, इन डेफिनेशन पे आ जाते हैं। In multi electron atom the valence shell electron attracted by nucleus and repelled by inner shell. In multi electron atoms the outer electron feels less attraction towards nucleus due to the repulsion caused by inner electron. बाहर के जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो कम अट्रैक्शन फील करेंगे क्योंकि इनर इलेक्ट्रॉन रिपेल कर रहे हैं। ये अलग-अलग के लिए, अब यहाँ पर एक अति सुंदर चित्र आपको दिखाई दे रहा होगा, ये न्यूक्लियस है, ठीक है ना, ये अंदर के इलेक्ट्रॉन है, ये बाहर का इलेक्ट्रॉन है, तो ये इसको बाहर फेंक रहे हैं, रिपल्शन कर रहे हैं, बट न्यूक्लियस उसको बोल रहा है तू अंदर आ, ठीक है ना। शील्ड, शील्ड का मतलब भी रुकावट होता है। जैसे आपने महाभारत देखा होगा सबने, कर्ण की तरफ जब कोई एरो आती थी तो कर्ण की बॉडी पे एक शील्ड अराइज हो जाती थी, रुकावट पैदा करती थी, वो उसको अंदर नहीं जाने देती थी, है ना, किसी भी तीर को अंदर नहीं, इसी को शील्ड बोलते हैं। और शील्डिंग इफेक्ट का ऑर्डर होता है, सबसे स्ट्रॉन्गर शील्डिंग इफेक्ट ऑफर करता है एस, क्योंकि वो न्यूक्लियस के बहुत पास होता है। उसके बाद पी, डी का कम होता है और एफ का बिल्कुल ना के बराबर शील्डिंग इफेक्ट होता है। I hope clear होगा शील्डिंग इफेक्ट या फिर स्क्रीनिंग इफेक्ट। अंदर के इलेक्ट्रॉन स्क्रीन का काम करेंगे फॉर आउटर इलेक्ट्रॉन, बाहर के इलेक्ट्रॉन को अंदर की तरफ अट्रैक्शन नहीं हो शो करने देंगे। इसके बाद हमारे पास बड़ा फेमस आता है इनर्ट पेयर इफेक्ट। क्या होता है inert pair effect? Reluctance of inner s electron to take part in bonding due to the poor shielding effect of intervening d and f orbitals in the moving down the group is called inert pair effect. Focus कीजिए, इनर्ट, इनर्ट वर्ड का मतलब होता है नॉन रिएक्टिव, पेयर का मतलब होता है जोड़ा। मैं समझाता हूँ आप लोगों को, शायद आपको थोड़ा ज़्यादा समझ में आए। जैसे कि मैं बोरोन की बात करता हूँ, है ना, बोरोन, बोरोन फैमिली की बात कर लेता हूँ।
है ना, बोरॉन फैमिली होती है ग्रुप थर्टीन। बाबा अली गए इंडिया से थाईलैंड। अगर आप कॉन्फ़िगरेशन करो, इसकी कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगी two S two two P one, इसकी कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगी three S two three P one, इसकी कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगी four S two three D ten four P one, इसकी कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगी five S two four D ten five P one, इसकी कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगी six S two four F fourteen five D ten six P one. Configuration करके देख लेना। वैलेंस शेल जो बड़ा नंबर है that is two S two two P one, three S two three P one, four S two four P one, five S two five P one, six S two six P one. इनकी वैलेंस शेल में तीन तीन इलेक्ट्रॉन है, बट जब हम डाउन द ग्रुप जाएँगे ना तो ये अंदर वाले एस रिएक्शन में पार्टिसिपेट करना बंद कर देंगे डाउन द ग्रुप जाने पे। क्यों? क्योंकि इनके बीच में दूरियाँ बढ़ गई हैं, इनके बीच में दूरियाँ बढ़ गई हैं। Intervening D and F orbital आ चुके हैं। इंटरवेनिंग समझते हो ना, दखलंदाजी करने वाले, कि इनके बीच में ये आ चुके हैं, इनके बीच में दूरियाँ बढ़ गई हैं, तो ये दोनों पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। जैसे यहाँ पर दो और एक तीन इलेक्ट्रॉन है, ये रिएक्शन में जाएँगे, दो और एक तीन इलेक्ट्रॉन में जाएँगे, बट यहाँ पर दो और एक तीन इलेक्ट्रॉन है सिर्फ बाहर का जाएगा, क्योंकि इनके बीच में गैप आ गया है। इसी को इनर्ट पेयर इफेक्ट बोलते हैं। क्या होता है inert pair effect? Reluctance of inner s orbital electron to participate in chemical reaction. Reluctance means होता है ना करना, कि भाई इनर एस ऑर्बिटल जो है रिएक्शन में पार्टिसिपेट करना बंद कर देता है। कब? As you move down the group, down the group जाने पे। क्यों होता है ऐसा? क्योंकि D and due to the intervention of D and F, यहाँ पर डी और एफ जो है दखलंदाजी करते हैं, गैप आ जाता है। यहाँ पर इनर्ट पेयर इफेक्ट बहुत स्ट्रॉन्ग देखने को मिलेगा, ठीक है ना। आगे एक बहुत फेमस सुनने को मिलता है लेंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन। देखिए जो लेंथेनॉइड एक्टिनॉइड है, लेंथेनॉइड वर्ड यूज किया जाता है for four F series, actinoid word use किया जाता है for five F series. Lanthanoid contraction क्या होता है कि जब हम फोर एफ सीरीज में लेफ्ट राइट जाते हैं तो जो साइज है वो रेगुलरली डिक्रीज करता है, ठीक है। एलिमेंट्स का साइज जो है वो रेगुलरली डिक्रीज करता रहता है, ठीक है। और इस लगातार साइज के डिक्रीज होने को ही हम लोग क्या बोलते हैं, it is known as lanthanoid contraction. और होता क्यों है? क्योंकि बाहर के इलेक्ट्रॉन बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन फील करते हैं टुवर्ड्स न्यूक्लियस। एफ का शील्डिंग इफेक्ट तो पुअर होता है, पता है ना आपको, एफ का शील्डिंग इफेक्ट पुअर होता है, वो इतना बाहर वाले इलेक्ट्रॉन्स को रोक नहीं सकता, तो बाहर वाले इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस की तरफ खींचे चले जाते हैं और उनका साइज घटता चला जाता है। आगे आ जाइए, एटॉमिक साइज किसे कहते हैं? एटॉमिक साइज को हम लोग एटॉमिक रेडियस भी बोल सकते हैं, कि जैसे कि ये न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के राउंड में बहुत सारी शेल्स हैं, न्यूक्लियस के सेंटर से लेके बाहर के शेल तक का जो डिस्टेंस होता है ना, this distance is known as R, atomic radius हम लोग इसको बोलते हैं। तीन तरह के एटॉमिक रेडियस होते हैं, पहला है कोवलेंट रेडियस, फिर है मेटेलिक रेडियस, देन है van der Waals radius. Covalent radius में अगर आप नोटिस कर पा रहे हो, देखो क्या है, ओवरलैपिंग हो चुकी है ऑर्बिटल्स की। मेटेलिक रेडियस में मेटल के एटम पास पास हैं और वैन डर वॉल में दूर दूर है। तो यहाँ से अगर आपसे कोई पूछे कि सबसे बड़ा रेडियस किसका होगा, अच्छा ये इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस है तो बाय टू किया जाता है, इधर भी दो मेटेलिक ऑर्बिटल्स के, ये तो इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस है इसका हाफ, तो अब देखो सबसे ज़्यादा पास पास कहाँ है, कोवलेंट रेडियस में, और सबसे ज़्यादा दूरी कहाँ पर है, वैन डर वॉल रेडियस में। आप जनरली ऑब्जर्व करोगे कि वैन डर वॉल रेडियस ज़्यादा होता है क्योंकि इसमें ऑर्बिटल बहुत दूर दूर होते हैं, बहुत ज़्यादा गैप गैप होता है। और ये आपको कहाँ ऑब्जर्व होने को मिलते हैं वैन डर वॉल रेडियस, कहाँ पर एटम बिल्कुल पास पास नहीं आते, नोबल गैसेज में। नोबल गैसेज में दूर दूर रहते हैं, that's why उनका साइज बहुत ज़्यादा बड़ा हुआ दिखाई देता है। आगे आ जाओ, आयनिक रेडियस किसे कहते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, हंड्रेड परसेंट बोल रहा हूँ, इससे रिलेटेड क्वेश्चन बन सकता है। दो तरह के आयंस होते हैं, क्या, एक होता है कटायनिक रेडियस, एक होता है अनायनिक रेडियस। कटायनिक ऑब्वियसली कटायन की बात की जा रही है, पॉजिटिव आयन की बात की जा रही है। और जब कटायन यानी कि जिसमें पॉजिटिव चार्ज होता है, इलेक्ट्रॉन कम होते हैं, और इलेक्ट्रॉन कम होते जाएँगे, पॉजिटिव चार्ज बढ़ेगा, इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा, साइज घटेगा। या फिर ऐसे समझो कोई इलेक्ट्रॉन को दे रहा है तो साइज कम होगा, अनायन जो इलेक्ट्रॉन्स को ले रहा है तो उसका साइज हमेशा बढ़ेगा। देखिए लिखा भी गया है, size of cation is less than parent atom, size of anion always greater than parent atom. Clear है कि नहीं? जैसे कि एग्जांपल दिया गया है, A L three positive cation है, उसका साइज छोटा होगा ए एल से, एन ए पॉजिटिव का साइज छोटा होगा एन ए से। और अनायन की बात करें, एफ नेगेटिव का साइज बड़ा होगा एफ से, एन थ्री नेगेटिव का साइज बड़ा होगा एन से, इस तरह से। आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज वाला बड़ा फेमस ट्रेंड रहता है। आइसो इलेक्ट्रॉनिक किसे कहते हैं, किसे कहते हैं आइसो इलेक्ट्रॉन्स? जिसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन सेम रहते हैं, और जहां पर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन सेम है तो वहां पर क्या रहेगा भैया, जिसका न्यूक्लियर चार्ज ज्यादा है उसका साइज छोटा, क्योंकि न्यूक्लियस का काम क्या है, न्यूक्लियस का काम है बाहर के इलेक्ट्रॉन्स, न्यूक्लियस पॉजिटिव होता है, वो बाहर के इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ खींचेगा। हम्म, तो देखिए जिसका न्यूक्लियर चार्ज ज्यादा होगा, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज, उसका साइज जो है आ, क्या हो जाएगा, छोटा हो जाएगा। हम्म, जैसे कि मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूं, एक है हमारे पास एफ नेगेटिव, एक है हमारे पास एन ई, या एन ई को छोड़ो एन ए पॉजिटिव, इन दोनों की बात कर लेते हैं। इसका एटॉमिक नंबर नाइन है, इसका एटॉमिक नंबर इलेवन है, इसके पास इलेक्ट्रॉन, इसके पास टेन है, इसके पास टेन है, ये आइसो इलेक्ट्रॉनिक है। तो किसका साइज छोटा होगा? मैंने बोला ना जिसका न्यूक्लियर चार्ज ज़्यादा होगा, न्यूक्लियर एटॉमिक नंबर टेन इलेवन है तो इसके पास प्रोटॉन इलेवन है, इसके पास, तो अनायन का साइज हमेशा बड़ा होता है, हमेशा कटायन का साइज जितना बड़ा कटायन होता है, जितने कटायन ज़्यादा होते चलेंगे, मतलब एक आयन है, टू पॉजिटिव है, थ्री पॉजिटिव है, तो साइज जो है छोटा होता चलेगा। बन सकता है क्वेश्चन। वेरिएशन ऑफ साइज की अगर मैं बात करूं, साइज ऑफ एटम जो है डिक्रीज करता है पीरियड में। जब हम लेफ्ट राइट जाते हैं तो साइज डिक्रीज करता है क्योंकि न्यूक्लियस का चार्ज बढ़ता जा रहा है। जब हम डाउन द ग्रुप जाते हैं, डाउन द ग्रुप जाने पे आप लोग ऑब्जर्व करोगे कि साइज बढ़ता चला जाएगा। क्यों बढ़ता चला जाएगा? क्योंकि शेल बढ़ रही है और nuclear charge, effective nuclear charge घटता जा रहा है। आगे बात करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है आयोनाइजेशन एनर्जी। आयोनाइजेशन एनर्जी का मतलब क्या होता है? Minimum amount of energy required to remove an electron from an outermost shell of an atom. एक एटम की आउटरमोस्ट शेल से इलेक्ट्रॉन को निकालना है। अब इलेक्ट्रॉन को निकालना है तो ऑब्वियसली हमें उसको एनर्जी देनी पड़ेगी।
कोई क्यों अपना इलेक्ट्रॉन देगा? ठीक है, जैसे कि एक एटम है एक्स या कोई एटम है ए, हम उसको क्या करेंगे, एनर्जी सप्लाई करेंगे तो वो अपना इलेक्ट्रॉन दे देगा और इस पर कौन सा चार्ज आ जाएगा, पॉजिटिव। ठीक है, फिर अगर आप इसको और एनर्जी दोगे तो और इलेक्ट्रॉन निकाल लोगे, दो पॉजिटिव हो जाएगा, और एनर्जी दोगे और इलेक्ट्रॉन निकाल लोगे। अच्छा, मुश्किल होता जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन निकालने के बाद दूसरा इलेक्ट्रॉन निकालना और मुश्किल है, तीसरा इलेक्ट्रॉन निकालना और मुश्किल होता है। ठीक है ना। आयनाइजेशन एनर्जी के कुछ खास ट्रेंड्स होते हैं, याद रखिए, ये साइज के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। आप खुद से समझो कि ये है न्यूक्लियस, ये है इलेक्ट्रॉन, ये है न्यूक्लियस, ये है इलेक्ट्रॉन, ये है न्यूक्लियस, ये है इलेक्ट्रॉन, ये है न्यूक्लियस और ये है इलेक्ट्रॉन। किस केस में इलेक्ट्रॉन को निकालना ईजी है? ऑब्वियसली इसमें, क्योंकि यहाँ पर पॉजिटिव और नेगेटिव का जो, अ, डिफरेंस है, डिस्टेंस है, वो बढ़ गया है और डिस्टेंस बढ़ जाने से इलेक्ट्रॉन को निकालना ईजी है। तो यहाँ पर एनर्जी ज़्यादा देनी पड़ेगी, यहाँ पर एनर्जी आपको कम देनी पड़ेगी, है ना। सक्सेसिव, अच्छा, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। अगर कहीं पर पॉजिटिव चार्ज बढ़ेगा, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ेगा, तो इलेक्ट्रॉन को निकालना मुश्किल होगा, क्योंकि न्यूक्लियस इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ खींचता है, हम उसको नहीं बाहर निकाल पाएंगे इजीली। स्क्रीनिंग इफेक्ट जितना ज़्यादा होगा, आयनाइजेशन एनर्जी उतनी कम होगी। स्टेबिलिटी जितना स्टेबल होगा, मुश्किल हो जाएगा इलेक्ट्रॉन्स को निकालना। ठीक है, डायरेक्शनल नेचर ऑफ ऑर्बिटल्स, तब भी इलेक्ट्रॉन्स को निकालना क्या हो जाता है भैया, मुश्किल हो जाता है। अच्छा, सक्सेसिव आयनाइजेशन एनर्जी क्या होती है? नाम से क्लियर है, सक्सेसिव मतलब एक इलेक्ट्रॉन निकालने के बाद दूसरा, तीसरा, इस तरह से निकालना है। The amount of energy required to remove second and third electron from isolated gaseous atom is called successive ionization energy. पहला इलेक्ट्रॉन निकालना ईजी होता है, दूसरा उससे मुश्किल होता है, तीसरा उससे मुश्किल होता है, क्योंकि जैसे जैसे इलेक्ट्रॉन निकाल लोगे इलेक्ट्रॉन कम होते जाएंगे, न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता जाएगा, क्योंकि इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता जा रहा है। आगे बढ़ते हैं, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी या फिर इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी किसे कहते हैं। देखो, आ, होता क्या है, हमने इलेक्ट्रॉन निकाल ले, हम इलेक्ट्रॉन दे भी सकते हैं, अगर किसी को जरूरत है तो इलेक्ट्रॉन दिए जाएंगे, और जब आप उसे इलेक्ट्रॉन दोगे तो बदले में वो एनर्जी देगा। वहां पर एनर्जी आपको देनी पड़ रही थी इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए, यहां पर आप इलेक्ट्रॉन दे रहे हो तो एनर्जी रिलीज होगी। ठीक है ना। क्या होता है, it the amount of energy released when an extra electron is added to a neutral gaseous atom to form uni negative ion. ठीक है, जैसे कि एक्स है, इसने एक इलेक्ट्रॉन लिया तो यहां से एनर्जी रिलीज होगी, क्लियर है। और इसका भी सेम ट्रेंड होता है जो आयनाइजेशन एनर्जी वाला ट्रेंड है, लगभग वही सेम फंडा रहता है। हम्म, बस एक फंडा यहाँ पर थोड़ा अलग चलता है, स्टेबिलिटी ऑफ इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, क्योंकि अगर किसी की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन स्टेबल है ना तो वो इलेक्ट्रॉन नहीं लेगा, लेगा ही नहीं, उसे जरूरत ही नहीं है। हम्म, आगे बढ़ते हैं, सक्सेसिव इलेक्ट्रॉन एफिनिटी क्या होता है बताइए भाई। एक इलेक्ट्रॉन के बाद आपने दूसरा इलेक्ट्रॉन डाला है, तीसरा इलेक्ट्रॉन डाला है। हम्म, the amount of energy release मत लिखिए, the amount of energy change take place, the amount of energy change takes place. क्या कहना चाह रहा हूं मैं समझाता हूं आपको क्या कहना चाह रहा हूं। कि जैसे कि एक एटम है, आपने उसको इलेक्ट्रॉन दिया, उसे जरूरत थी तो उसने इलेक्ट्रॉन लिया, हम्म, तो यहाँ पर एनर्जी जो है रिलीज होगी, इसे बोलेंगे फर्स्ट इलेक्ट्रॉन एफिनिटी। और अगर इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है, आप इसे स्टिल इलेक्ट्रॉन दोगे, भैया ऑलरेडी नेगेटिव आ चुका है, नेगेटिव नेगेटिव में रिपल्शन होगी और रिपल्शन वाले केसेस में एनर्जी रिलीज नहीं हुआ करती, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा, जैसे इलेक्ट्रॉन ले भी लिया, यहाँ पर एनर्जी एब्जॉर्ब होगी, एनर्जी एब्जॉर्ब होगी। जहाँ पर एनर्जी रिलीज होती है ना वहाँ पर डेल्टा एच को नेगेटिव लिखा जाता है। जहाँ पर एनर्जी रिलीज होती है डेल्टा एच नेगेटिव होता है, और जहाँ पर एब्जॉर्ब होता है वहाँ पर डेल्टा एच पॉजिटिव होता है। E A two always take positive because energy is required due to the strong repulsive interaction between X negative and added electron. कि भैया ऑलरेडी नेगेटिव है, जब आप उसमें इलेक्ट्रॉन ऐड करोगे तो वहाँ पर रिपल्शन होगी, तो एनर्जी की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। आगे बढ़ते हैं इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। भैया इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ना आप ये मान के चलो कि सबसे जरूरी कंसेप्ट है, मतलब चाहे आपकी, अ, ऑर्गेनिक Chemistry है, चाहे आपकी इनऑर्गेनिक Chemistry है, हर जगह आपको ये ट्रेंड देखने को मिलेगा। क्लियर है कि नहीं? चलिए आगे बढ़ते हैं। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होता है कि देखिए दो एटम्स के बीच में ना बॉन्ड है, ए और बी के बीच में, ठीक है। मान लो बी इसको अपनी तरफ खींच लेता है, इस शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को, तो जो इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींच सकता है ना वही क्या कहलाता है, इलेक्ट्रोनेगेटिव कहलाता है। क्या होता है, it is the tendency of an atom to attract the shared pair of electron of a covalent bond towards itself is called electronegativity. किसी भी एटम की एक शेयर्ड पेयर को अपनी तरफ खींचने की क्षमता को हम लोग इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बोलते हैं। जैसे कि एक्स और वाई के बीच में बॉन्ड है, वाई इसको अपनी तरफ खींच रहा है तो वाई मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, एक्स लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी देखिए जितनी भी बढ़िया प्रॉपर्टीज होती है ना वो सब इन्वर्सली प्रोपोर्शनल देखने को मिलती हैं। किसके? साइज के। इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। कैसे मैं बता रहा हूँ कि अगर किसी का न्यूक्लियर चार्ज ज़्यादा है तो इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ खींच सकता है, ठीक है। स्क्रीनिंग इफेक्ट के इन्वर्सली, क्योंकि अगर स्क्रीनिंग इफेक्ट ज़्यादा होगा तो वो इलेक्ट्रॉन्स को कैसे खींचेगा? स्क्रीनिंग इफेक्ट तो इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ आने से रोकता है। हम्म? Percentage of S character of hybrid orbital, ये तुम्हें अभी समझ में नहीं आएगा, अगले चैप्टर में आएगी ये बातें कि एस कैरेक्टर का मतलब यही होता है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। अगर किसी का एस कैरेक्टर ज़्यादा है मीन्स उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी ज़्यादा होती है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो है डिक्रीज करती है डाउन द ग्रुप, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो है इंक्रीज करती है अलोंग द पीरियड, ठीक है ना। क्यों? ड्यू टू, यहाँ पर आएगा due to decrease in size. Clear है। आगे metallic and non metallic character है। मेटेलिक का मतलब मेटल किसे कहते हैं? जो इलेक्ट्रॉन देना जानती हैं, तो वो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के तो इन्वर्सली होगा, क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी तो इलेक्ट्रॉन लेना होता है। Electronegativity is directly proportional to non metallic character and inversely proportional to मेटेलिक करेक्टर। अच्छा, अगर कहीं पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, दो एटम्स की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस 1.7 से ज़्यादा है तो वहाँ पर आयनिक बॉन्ड बनता है, 1.7 से कम है तो वहाँ पर आपका कोवेलेंट बॉन्ड बनता है, ठीक है ना। और अगर 1.7 है तो आपको 50% आयनिक 50% कोवेलेंट देखने को मिलेगा। सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है फ्लोरीन, फिर ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और लगभग बराबर है क्लोरीन, ब्रोमीन और ये आयोडीन। नाइट्रोजन और क्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी लगभग बराबर होती है। पीरियोडिक टेबल का डोन जो कहा जाता है वो फोन को कहा जाता है, फ्लोरीन को, ऑक्सीजन को, नाइट्रोजन को। फ्लोरीन पहले नंबर का डोन है, देन ऑक्सीजन है, देन नाइट्रोजन है। आगे है वैलेंसी। वैलेंसी किसे कहते हैं? It is the combining capacity of an element. एक एलिमेंट्स की कंबाइन होने की कैपेसिटी को कितने एटम्स के साथ कंबाइन हो सकता है, ठीक है ना। Valency remains unchange down the group, ठीक है। और क्या होता है भैया, पहले 4 तक जाती है और फिर कम होती जाती है। पढ़ के आए हो आप लोग पहले भी, है कि नहीं। आगे बढ़ते हैं, डायगोनल रिलेशनशिप किसे कहते हैं? The element of second period show resemblance with the element of next period and group placed diagonally is called diagonal relationship. कि जो सेकंड पीरियड के एलिमेंट्स होते हैं, सेकंड पीरियड के एलिमेंट क्या है? लिथियम, बेरिलियम, बोरोन, कार्बन। वो थर्ड पीरियड के एलिमेंट से रिजेंबल करेंगे और वो भी किन से? जो उनके डायगोनली प्लेस्ड हैं। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं बेटा जी? डायगोनल रिलेशनशिप बोलते हैं। क्लियर? अगला है एनामोलस बिहेवियर। एनामोलस बिहेवियर क्या होता है कि सेकंड पीरियड के जो एलिमेंट है अपने बचे हुए ग्रुप मेंबर से अलग होते हैं। जैसे कि लिथियम है, लिथियम की प्रॉपर्टी ग्रुप वालों से मिलनी चाहिए, बट इसकी प्रॉपर्टी डायगोनली से मिल रही है, इससे अलग है। क्यों अलग है? क्योंकि इनके साथ बड़े सारे भेदभाव हुए, इनका साइज बहुत छोटा है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हाई है, आयनाइजेशन एंथैल्पी हाई रहती है। देखो एबिलिटी टू फॉर्म, ये कोवेलेंट बॉन्ड बना सकते हैं और उनके पास डी ऑर्बिटल भी होता नहीं है। ये रीज़न है कि ये बेचारे अलग होते हैं, इनका बिहेवियर अलग रहता है। अच्छा, एक बार ना सारे ट्रेंड्स को देख लेते हैं कि ट्रेंड्स किस तरह से फॉलो किए जाते हैं। चलिए अभी ना कुछ ट्रेंड्स हैं, इन इसका स्क्रीनशॉट ले लो, इन ट्रेंड्स को एक बार पढ़ लेना। अच्छा, नोट्स आपको टेलीग्राम चैनल पर भी मिल जाएंगे, टेलीग्राम चैनल है Bharat Panchal sir के नाम से, फ्री ऑफ कॉस्ट सारे नोट्स आपको मिल जाएंगे, ठीक है। पीरियोडिक टेबल में ट्रेंड्स की बात कर लेते हैं। सबसे पहला ट्रेंड है इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज। जब हम लेफ्ट राइट जाते हैं तो वो इंक्रीज करता है, टॉप टू बॉटम जाते हैं तो कांस्टेंट रहता है। एटॉमिक साइज की बात करें, लेफ्ट राइट डिक्रीज करेगा, टॉप टू बॉटम इंक्रीज करेगा। Ionization enthalpy left right increase करती है, टॉप टू बॉटम डिक्रीज करती है। आयनाइजेशन एनर्जी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल, बहुत सारी प्रॉपर्टी जो है वो एटॉमिक साइज के इन्वर्सली है, ठीक है। इसमें इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी भी आ गया, इसमें इलेक्ट्रॉन एक्टिविटी भी आ गया, तो इनके ट्रेंड एटॉमिक साइज के इन्वर्सली रहेंगे, है ना। जैसे electron gain enthalpy left right increase होती है, टॉप टू बॉटम डिक्रीज होती है, electron activity top to bottom decrease होती है, लेफ्ट राइट इंक्रीज होती है। उसके बाद स्क्रीनिंग इफेक्ट। स्क्रीनिंग इफेक्ट समझते हो ना क्या होता है भाई? स्क्रीनिंग इफेक्ट मतलब होता है रुकावट पैदा करना। तो ये मल्टी इलेक्ट्रॉन सिस्टम में बढ़ते चले जाते हैं, जैसे जैसे इलेक्ट्रॉन बढ़ेंगे तो बढ़ती है, चाहे ये टॉप टू बॉटम है, चाहे ये लेफ्ट राइट है। इसके बाद है मेटेलिक करेक्टर। मेटेलिक करेक्टर का क्या फंडा है भाई, टॉप टू बॉटम बढ़ता है, लेफ्ट राइट घटता है। ऑक्सीडाइजिंग नेचर, ऑक्सीडाइजिंग नेचर होता है दूसरों पे ऑक्सीडेशन कराना, खुद पे रिडक्शन करवाना। तो जब लेफ्ट राइट जाएंगे तो इलेक्ट्रॉन लेने की क्षमता बढ़ जाती है, टॉप टू बॉटम जाने पे घट जाती है। रिड्यूसिंग नेचर होता है दूसरों को रिड्यूस करना, दूसरों पे रिडक्शन कराना, खुद पे ऑक्सीडेशन कराना। तो डाउन द ग्रुप बढ़ती है, लेफ्ट राइट घटती है। इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी, इलेक्ट्रॉन देना, डाउन द ग्रुप बढ़ेगा। तो देखिए ना, जब साइज बढ़ता है तो इलेक्ट्रॉन को देना ईजी हो जाता है। That's why metallic character down the group electropositivity increase होती है, लेफ्ट राइट डिक्रीज होती है। कोवलेंट करेक्टर, कोवलेंट करेक्टर वैसे तो केमिकल बॉन्डिंग में बहुत अच्छे से आएगा। Covalent character left right increase होता है, टॉप टू बॉटम डिक्रीज होता है। वैलेंसी, वैलेंसी ग्रुप की तो सेम ही रहती है, है ना, तो टॉप टू बॉटम कांस्टेंट होती है, लेफ्ट राइट जाने पे इंक्रीज होती है, एक इंटरवल के बाद डिक्रीज भी होती है। बेसिक करेक्टर, बेसिक करेक्टर जो होता है याद रखिए हमेशा लेफ्ट राइट जाने पे डिक्रीज होगा, हमेशा लेफ्ट राइट जाने पे बेसिक करेक्टर डिक्रीज होता है, टॉप टू बॉटम जाने पे इंक्रीज होता है। उसके बाद है, अ, अ, थर्मल स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोनेट्स, ये इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, जब आएंगे तब पढ़ लेंगे। इन ट्रेंड्स को एक बार आप लोग देख लेना। तो ये था बेटा जी आपका classification of elements. I hope आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। स्टिल कुछ भी डाउट्स हो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। जाते जाते एक छोटा सा क्वेश्चन मैं आपसे पूछ लेता हूँ, आप लोगों ने कमेंट सेक्शन में ग्रुप 15 को याद रखने की बढ़िया सी ट्रिक बतानी है। ग्रुप 15 में लिख के बता देता हूँ, nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony, bismuth. Comment section में जरूर बताना कि इनको याद करने की बढ़िया ट्रिक क्या हो सकती है। That's all in this video. बहुत ख्याल रखिए, बहुत जल्द मिलते हैं। God bless you all, please take care.